भाई लोग, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, हमको यहाँ पर एफ आई मनी की तरफ से पूरे के पूरे तीन लाख रुपए का लोन जो है अप्रूव किया गया है, आपके सामने यहाँ पर है। अगर मैं यहाँ से एक क्लिक करूंगा तो तीन लाख रुपए मुझको मेरे बैंक अकाउंट पे मिल जाएंगे, जिसका पेमेंट हमको यहाँ पर हर महीने ईएमआई में करना होगा। आप लोग देख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि आप जो है ऑनलाइन घर बैठे अपना यहाँ पर fi money app पे लोन कैसे अप्लाई कर पाओगे, fi money app में आपको लोन कैसे मिलेगा, पैसे कैसे मिलेंगे। अगर आपको यहाँ पर पैसे की जरूरत है और आप जो है ऑनलाइन घर बैठे लोन अप्लाई करना चाहते हो तो आओ यार मैं आपको लाइव जो है आज के इस वीडियो में fi money se loan apply करने का प्रोसेस करके दिखाता हूं, जिससे कि आप इंस्टेंट जो है लोन अप्लाई कर पाओगे, हाई अमाउंट का लोन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो लोन अप्लाई करने के लिए आप एक काम करना, अगर आपका एफआई में सेविंग अकाउंट है तब भी आप यहाँ पर लोन अप्लाई कर पाओगे, अगर आपका fi money में सेविंग अकाउंट नहीं है तब भी आप यहाँ पर लोन अप्लाई कर पाओगे। तो इसके लिए आप एक काम करना, सबसे पहले आप जो है प्ले स्टोर को ओपन करके यहाँ पर सर्च कर देना fi money, आपके सामने ये वाला ऐप आ जाएगा। इसको डाउनलोड करके सबसे पहले आप जो है ओपन कर लेना। अब भाई लोग, जैसे ही आप जो है fi money app को डाउनलोड करके ओपन करोगे, आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अगर आपका पहले से fi money app पे सेविंग अकाउंट है तो आप एक काम करना, साइन इन पे टैप कर देना, अपना मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी से लॉगिन कर लेना ऐप में। अगर आपका अकाउंट नहीं है कोई भी तो आप यहाँ पर लोन अप्लाई करना चाह रहे हो तो आप एक काम करना, साइन अप पे टैप करना, फिर अपना एक जो है मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना, नेक्स्ट करना, फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, स्लाइड कर देना। स्लाइड करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक जो है ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट कर देना। अब भाई लोग, जैसे ही आप यहाँ पर ओटीपी डाल के सबमिट करोगे, यहाँ पर आपको ऐप में अपना एक जो है ईमेल आईडी सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर टैप करके गूगल से सेलेक्ट करके अपना एक जो है ईमेल आईडी ऐप में ऐड कर देना, ठीक है। जैसे ही ऐड कर दोगे आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा ऐप की सारी परमिशन यहाँ पर अलाउ करने का। तो आप एक काम करना, यहाँ पर एग्री पे क्लिक करके अलाउ पे क्लिक करके परमिशन सारी अलाउ कर देना, फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। fi money से आप यहाँ पर तीन चीजें अप्लाई कर सकते हो, तीन काम जो है कर पाओगे। पहला, आप जो है एक फेडरल बैंक का सेविंग अकाउंट ओपन कर पाओगे बिल्कुल ही फ्री में, जीरो बैलेंस। और दूसरा, आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर पाओगे। और तीसरा, आप यहाँ से इंस्टेंट जो है लोन अप्लाई कर पाओगे। तो तीन चीजें आप यहां से कर पाओगे। मैं आपको तीसरी चीज करके दिखाता हूं, यहां से लोन अप्लाई करके दिखाता हूं। लोन अप्लाई करने के लिए आप एक काम करना, इंस्टेंट लोन वाले ऑप्शन पे टैप करके यहां से कंटिन्यू पे टैप कर देना। और भाई लोग, अगर आपका यहाँ पर fi money में सेविंग अकाउंट है तब आपको लोन अप्लाई करना है। तो उसके लिए आप एक काम करना, fi money app को ओपन करना, ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, नीचे चले आना, यहाँ पर टैप करके नीचे से इंस्टेंट लोन पे क्लिक कर देना, लोन अप्लाई करने का पेज ओपन हो जाएगा। तो फिलहाल हमारे सामने लोन अप्लाई करने का पेज ओपन हो चुका है। यहाँ से हमको इंस्टेंट कैश जो है मिल जाएगा, लोन मिल जाएगा फ्यू मिनट में। तो लोन अप्लाई करने के लिए गेट ए लोन पे टैप करना।
फिर यहाँ पर आपको अपना PAN card number, date of birth जो है डालना होगा लोन अप्लाई करने के लिए। तो अपना पैन कार्ड का नंबर, अपनी पूरी डेट ऑफ बर्थ जो आपके पैन कार्ड पे होगा डाल के नीचे से कंटिन्यू करना। फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, ये लोग आपकी एलिजिबिलिटी चेक करेंगे कि आपको यहाँ पर ऐप में कितने रुपए का लोन जो है दिया जाए। तो आप एक काम करना, स्वाइप टू वेरीफाई पे टैप करना, ये जो है वेरीफाई होगा। उसके लिए यहाँ पर आप अपना पूरा एड्रेस डाल देना जो आपके एड्रेस आधार कार्ड में होगा, वो चीज डाल के कंटिन्यू करना। हो सकता है आपका एड्रेस यहाँ पर आ जाए, बस एक बार चेक कर लेना, सही होगा तो कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आपको अपना पूरा डिटेल जो है डालना होगा, अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या चीज करते हो, कहीं जॉब करते हो, सैलरी सेलेक्ट कर लेना, अगर कोई बिजनेस से दुकान है सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेना, employer name, work email ID, monthly income, ये सारी चीजें आप यहाँ पर डाल के नीचे से रिव्यू एप्लीकेशन पे टैप कर देना। अब यहाँ पर टैप करने के बाद थोड़ा सा वेट कर लेना। उसके बाद आप लोग देख सकते हो हमको यहाँ पर एफ आई मनी की तरफ से अप टू तीन लाख रुपए का लोन जो है ऑफर किया जा रहा है। हम यहाँ पर तीन लाख का लोन अप्लाई कर पाएंगे नौ परसेंट इंटरेस्ट के साथ। देख सकते हो हमारे सामने ऑफर जो है आ चुका है लोन का। तो लोन अप्लाई करने के लिए नीचे से सबमिट पे टैप करना, फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको आपके लोन की पूरी डिटेल यहाँ पर मिल जाएगी। आप लोग देख सकते हो हमको यहाँ पर तीन लाख में से एक लाख बीस हजार का लोन अमाउंट जो है दिया जा रहा है, जिसपे हमारा फीस एंड जीएसटी छह सौ पचपन लगेगा। टोटल पैसा एक लाख अट्ठारह हजार आठ सौ पचहत्तर रुपए हमको हमारे बैंक पे मिलेगा, जिसपे सात पॉइंट दस परसेंट का इंटरेस्ट जो है लगेगा। लोन हमारा तीस महीने की ईएमआई के लिए होगा। टोटल रीपेमेंट हमको एक लाख अड़तालीस हजार का करना होगा, ठीक है, और हमारा मंथली ईएमआई चार हजार पांच सौ रुपये होगा। तो ये सब आप यहाँ पर अपने लोन के बारे में चेक कर लेना। और अगर आपको लोन अप्लाई करना है, पैसा चाहिए, लोन चाहिए, तो आप एक काम करना, नीचे से सारी जो है टर्म एंड कंडीशन अलाउ करके कंटिन्यू टू केवाईसी पे टैप करके अपना केवाईसी कंप्लीट करके बैंक अकाउंट ऐड करके इमीडिएट कंप्लीट करके कुछ करके आप जो है लोन अप्लाई कर लेना। उसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू टू केवाईसी पे टैप करोगे तो आपके सामने केवाईसी करने का पेज ओपन हो जाएगा। जस्ट आप कंटिन्यू पे टैप करना। फिर यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का आखिरी का चार अंक जो है डालना होगा, डाल के वेरीफाई आइडेंटिटी पे टैप करना। फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट कर दोगे तो ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना एक जो है सेल्फी वीडियो जो है वेरीफाई करवाना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से कंटिन्यू करोगे आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। आप जो है कैमरे में देखते रहना। उसके बाद आपके नीचे कैमरे के नीचे मतलब कि आपके स्क्रीन के नीचे एक जो है चार डिजिट का कोड आएगा, जो कि आपको यहाँ पर कैमरे में देखते देखते बोलना होगा कोड। जैसे कि मान लो पैंतालीस छियालीस आ गया तो ऐसे देखते रहना, बोल देना फोर फाइव फोर सिक्स, ठीक है, ऐसे बोल देना जो भी कोड आए वो डाल के वेरीफाई कर देना, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना बैंक अकाउंट ऐड करने का, कौन से बैंक अकाउंट पे आपको अपना लोन का पैसा चाहिए उसी बैंक अकाउंट से आपका ईएमआई भी कटेगा। तो अपना बैंक अकाउंट आप यहाँ पर ऐड कर देना।
सबसे पहले अपने बैंक अकाउंट का एफएससी कोड, बैंक का नाम, बैंक का अकाउंट नंबर, अकाउंट होल्डर नाम, सब कुछ यहाँ पर डाल के आप एक काम करना, कंफर्म अकाउंट डिटेल पे क्लिक कर देना, बैंक आपका ऐड हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपको अपना ई मैंडेट कंप्लीट करना होगा। Loan apply करने के लिए आपको अपना ऑटो पे जो है सेट करना होगा। तो ये चीज आप यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करके चाहे डेबिट कार्ड चाहे नेट बैंकिंग को यूज करके आप यहाँ पर कंप्लीट कर लेना, तब आपका काम हो जाएगा। बस आप जो है कंटिन्यू कर दोगे ई मैंडेट कंप्लीट करके। आप लोग देख सकते हो एक लाख बीस हजार का लोन हमने यहाँ पर अप्लाई कर लिया है। पैसा कुछ ही देर में हमको हमारे बैंक अकाउंट पे मिल जाएगा। तो भाई लोग ऐसे करके आप जो है ऑनलाइन घर बैठे अपने यहाँ पर fi money app में personal loan जो है अप्लाई कर पाओगे। मैंने आपको लाइव जो है loan apply करने का प्रोसेस करके दिखा दिया। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो आओ यार हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको Telegram Channel पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूं। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो। अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।